Hello and welcome back to the Sahaj Sikho classes, and today we will continue the same topic Right to Education Act. इसके जितने भी हम लोग सेक्शंस डिस्कस किए थे पिछले वीडियो में 1 टू 11, सो यहाँ अब हम लोग सेक्शन 12 टू 28 अब डिस्कस करेंगे, जो कि आपस में ही हम लोग उसको लिंक करते पढ़ते पढ़ते जाएंगे और जो आपकी पिछले वीडियो थी उसका भी थोड़ा सा रिवीजन कर लेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ, सेक्शन 12। देखिए सेक्शन 12 देखिए यहाँ पर दिया है, पहले डिटेल पहले ट्रिक देख लेते हैं। 12 को हम लोग बोलते हैं 12, तो धारा 12 में क्या दिया है, 12, 12 मतलब बाहर, बा 12 और बाहर, तो बाहर आई है। क्या बाहर आई है कि जब किसी बच्चे को आरक्षण मिल जाती तो उसके लिए वो बहुत अच्छी चीज़ होती है, वो बाहर आई है उसके लिए। तो 25% आरक्षण की बात इस, इसी एक्ट में कहा गया, इसी सेक्शन में कहा गया। सेक्शन 12 में बाहर आई है किसकी, आरक्षण मिला है, बच्चों को आरक्षण मिला है, 25% का आरक्षण मिला है। किनको किनको मिला है तो वो भी इसमें दिया है, जैसे कि इसमें लिखा असुविधाग्रस्त समूह, मतलब जो अनबेनिफिशियल ग्रुप्स रहते हैं उनको 25% का, मतलब उनको और दुर्लभ वर्ग, इन सबको, मतलब जो भी कैटेगरी के लोग आएंगे वो सबको 25% का आरक्षण दे रहे हैं। ठीक है, तो ये क्लियर हुआ। ये ट्रिक भी इजी है। 12 में है, 12 मतलब 12, 12 मतलब बाहर, बाहर किस चीज़ से 25% आरक्षण मिला है क्योंकि अच्छी चीज़ है, बाहर आई है। ठीक है, कभी नहीं भूलेंगे आप लोग ये 12 और बाहर। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं। नेक्स्ट इसमें दिया है 13। 13 मतलब होता है 13 जुर्माना लगेगा बोलते हैं। देखिए कभी भी अगर आप लोग, अ, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास नहीं रहता है या आपके पास कोई भी चीज़ का है ना प्रॉब्लम रहती तो प्रो-, पुलिस वाले स्पेशली तुम्हारा जुर्माना लगेगा या आपका जुर्माना लगेगा ऐसे शब्द नहीं यूज़ करते, वो तेरा जुर्माना लगेगा ऐसे बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे इसको हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं तेरह, तेरह से तेरह। ठीक है, तो तेरह जुर्माना लगेगा। अब जुर्माना हम लोग को देखना है, ये सबसे हमें कोई मतलब नहीं जुर्माना। तो हम लोग को जब भी 13 को सुनना है तो 13 से याद रखना है कि इसमें जुर्माने की बात आई है। तो कहाँ से जुर्माना आया है, देखिए पहली चीज़ तो आपका ये एक्ट बता रहा है कि यहाँ पर फ्री और कंपलसरी एजुकेशन देनी है आपको। ठीक है, लेकिन अगर आप फ्री नहीं कर रहे हो, जैसे इसमें दिया है कि आपको किसी भी बच्चे का एडमिशन लेते वक्त उससे कोई भी शुल्क जमा नहीं करनी है। लेकिन आप अगर ऐसा कर रहे हो तो आप गलत कर रहे हो और तब आप पकड़े जाओगे तो आपसे जुर्माना लिया जाएगा। तो जुर्माना कितना ले रहा है? दस गुना जितना भी आपने शुल्क लिया। सपोज सौ रुपये सौ रुपये लिया तो सौ रुपये का दस गुना आपको फीस या जुर्माना जमा करना पड़ेगा, पेनाल्टी देनी पड़ेगी, ठीक है। Ten times of the entry fees जितना आपने चार्ज किया है, ठीक। नेक्स्ट दूसरी चीज़ ये कही गई है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। आप कंपलसरी के टाइम पर आपने क्या कर दी, मतलब फ्री एक और चीज़ में आप यहाँ रुकावट बना रहे हो ना उनके लिए, वो सारे बच्चों के लिए जिनके लिए कंपलसरी एजुकेशन दी गई है या फ्री एजुकेशन दी गई है, उनमें आपने प्रवेश परीक्षा लगा दी। प्रवेश परीक्षा नहीं लेनी है क्योंकि आप प्रवेश पर परीक्षा ले ले रहे हो तो उसके पास अगर नॉलेज नहीं तो वो वहीं रुक जाएगा ना। तो अगर आप प्रवेश परीक्षा नहीं ली जानी है, लेकिन अगर आप लेते हो, जब भी आपका पता चलेगा तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जुर्माना लगेगा। आप जितना भी एंट्रेंस टेस्ट ले रहे हो उसका पच्चीस हज़ार फ़ाइन लगेगा। तो अब क्लियर हो गया है, बहुत इजी है, एक बार फिर से देख ले रहे हैं। तो तेरह से आएगा, हम लोग को जुर्माना को कनेक्ट करना है या पेनाल्टी, तो दो जगह पेनाल्टी लगी। पहली चीज़ फ्री एजुकेशन की बात की गई है, और अगर आप एंट्रेंस के टाइम पे कोई भी शुल्क जुर्माना शुल्क ले रहे हैं तो आपको उसका जुर्माना भरना पड़ेगा दस गुना जितना आप फीस चार्ज किए हो। दूसरा, प्रवेश परीक्षा नहीं ली जानी है, लेकिन आप पर प्रवेश पर एडमिशन पर एंट्रेंस ले रहे एंट्रेंस टेस्ट ले रहे हो तो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का जुर्माना देना पड़ेगा। क्लियर है? नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट फोर्टीन और फिफ्टीन को हम लोग कनेक्ट करेंगे आपस में। देखिए फोर्टीन और फिफ्टीन को कनेक्ट करने का एक तरीका है, अगर हम लोग को फोर्टीन याद आ जाएगा तो हम लोग फिफ्टीन भी याद कर लेंगे, ठीक है। अब देखो फोर्टीन कैसे याद करेंगे, फोर्टीन में एक और चार है, एक और चार है, तो इससे हम लोग ये याद करते हैं जब कभी भी एक बच्चा जन्म लेता है तो वो उसकी खबर जो है चारों ओर हो जाती है। अच्छा, चारों ओर तीन ओर होती नहीं है, पांच ओर होती नहीं है, तो चारों ओर शब्द भी सुना है आपने, ठीक है। तो एक जब एक बच्चे का जब जन्म होता है तो चारों ओर उसकी खबर हो जाती है। तो एक और चार, एक और चार, ठीक है, तो जन्म से रिलेटेड है, याद रखेंगे जन्म से रिलेटेड है। किसका? बालक का। अगर बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र नहीं मिलता है, कहीं भी भी ऐसा हो जाता है कि किसी बालक का जन्म प्रमाण पत्र नहीं है, फिर भी आप उस बालक को पढ़ाई करने से रोक नहीं सकते।
ठीक है, the child can't be prevented from the entry of the school, मतलब एडमिशन ऑफ द स्कूल से आप उसको रोक नहीं सकते, भले उसके पास जन्म प्रमाण पत्र हो या ना हो, लेकिन आपको उसका एडमिशन लेना ही है। एडमिशन से इनकार नहीं किया जा सकता। ठीक है, जब एडमिशन से इनकार नहीं किया जा सकता, आपको यहाँ याद आ गया, तो तुरंत आपको याद रखना है कि सेम पॉइंट पंद्रह में भी है, एडमिशन से इनकार नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन यहाँ पॉइंट अलग है। यहाँ पर पॉइंट ये है कि अगर एक स्पेसिफिक डेट आपकी फिक्स कर दी गई है कि इस तारीख तक आपका एडमिशन होगा, उसके बाद भी अगर आपके यहाँ डेट मतलब बच्चे एडमिशन के लिए आ रहे हैं तो आप एडमिशन के लिए इनकार नहीं कर सकते। Is it clear? फिर से एक बार देख लेते हैं। देखो चौदह को हम लोग एक और चार में डिवाइड करेंगे। एक बच्चा जब जन्म लेता है तो चारों ओर खबर होती है, तो जन्म से रिलेटेड है, तो जन्म प्रमाण पत्र नहीं भी है अगर किसी बालक का, तभी भी आप उसके एडमिशन, उसके प्रवेश से आप उसको इनकार नहीं कर सकते। अब जब प्रवेश से इनकार नहीं कर सकते चौदह में है तो पंद्रह में भी यही है, लेकिन पंद्रह में बस एक ये बात कह दी गई है कि यहाँ पर आपका एडमिशन के जो डेट स्पेसिफिक बताई गई है उसके बाद भी स्टिपुलेटेड डेट जो आपको बताई गई है उस डेट के बाद भी अगर कोई बच्चा लेकर के आता है, you can't refuse those forms to. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे पिछला पूरा कंप्लीट है, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Next, next इसमें देखिए सिक्सटीन्थ। सिक्सटीन्थ और इजी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट भी है। सिक्सटीन्थ देखिए इसमें ये दिया है कि एक ट्रिक देख ले रहे हैं, eight plus eight is equal to sixteen होता है। तो एट से हम लोग क्या कनेक्ट करेंगे कि क्लास एट्थ है ना, क्लास एट्थ तक कोई भी बच्चे को फेल नहीं किया जा सकता, मतलब कोई भी बालक को रोकने या निष्कासन का पर प्रति प्रतिषेध किया गया है, मतलब प्रोहिबिटेड किया गया है कि कोई भी बच्चे को फेल नहीं कर सकते। कब तक? क्लास एट्थ तक। ठीक है, तो क्लास एट्थ तक किसी को भी फेल नहीं कर सकते। क्यों क्लास एट्थ? क्योंकि वही प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन बोल रहे हैं, ठीक है, कंपलसरी एजुकेशन वहीं तक है। ठीक, नेक्स्ट सत्रह, सत्रह से हम लोग खतरा याद कर ले रहे हैं, सत्रह खतरा, लेकिन किसको खतरा है? बालक को खतरा है। किससे? शिक्षकों से, क्योंकि वो उनको दंड देते हैं। कैसा दंड? शारीरिक दंड भी देते हैं और मानसिक उत्पीड़न भी करते हैं या मानसिक दंड भी देते हैं। ठीक है, तो खतरा से हम लोग याद करेंगे। ठीक, सत्रह खतरा, कैसा खतरा? बालकों को ये खतरा मिल रहा है या बालकों को कौन खतरा दे रहा है? शिक्षक दे रहे हैं, मानसिक उत्पीड़न कर रहे हैं और शारीरिक दंड दे रहे हैं। ठीक है, फिजिकल पनिशमेंट और मेंटल हैरासमेंट करने से बालकों पर तो मतलब अब ये इसमें ये दिया, लेकिन इसकी डिटेल में देखेंगे तो ये चीज़ करना मना है, ठीक है, प्रतिषेध है। क्लियर है? एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपका स्टार्टिंग से अगर हम लोग डिस्कस करें तो ये देखिए वन में क्या था आपका नाम था, दूसरे में क्या था, सेकंड में आपका डेफिनेशंस थी, ठीक। नेक्स्ट उसके बाद थ्री फोर एक जैसा, थ्री से था फ्री, फ्री में क्या था, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन, ठीक। फ्री और कंपलसरी एजुकेशन तो थी, लेकिन कैसी थी, यहाँ पर कहा गया था थर्ड में कि आपको मिलेगी, मतलब कौन कौन सी एज बताई गई थी, ठीक है। तो इस एज के बच्चों को फिक्स मतलब फ्री एजुकेशन मिलेगी। लेकिन फोर में क्या था, अगर नहीं मिलती है तो जिस भी एज के बच्चे होंगे उनके एज के अकॉर्डिंग उनको जिस भी क्लास में एडमिशन लेना होगा तो वो एडमिशन में आ जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्या था, फाइव सिक्स आपस में कनेक्टेड थे। फाइव आपको एस की तरह लगता है स्कूल, और स्कूल में क्या था यहाँ पर कि ये जो भी स्कूल रहेंगे वहाँ पर अगर आपके फिफ्थ तक के बोर्ड है और उसके बाद अगर नई क्लास है तो आपके पास पूरा राइट है कि उस बच्चे को टीसी दे दीजिए। सिक्स से क्या था, छी, ठीक है, छी यार कितना दूर है स्कूल, तो दूर है स्कूल से सिक्स को हम लोग कनेक्ट किए थे, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट उसके बाद मतलब इसमें डिस्टेंस है, स्कूल के डिस्टेंस की बात की गई है। वो वीडियो आप पूरा अच्छे से देख लेंगे आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन एक बार रिवाइज़ कर दे रहे हैं, आप लोग भी रिवाइज़ कर लीजिए। सेवन एट नाइन ये तीनों साथ में पढ़े गए, पढ़े थे हम लोग। सेवन में क्या था, सात सात किसका, केंद्र सेंट्रल और स्टेट है ना, केंद्र और स्टेट दोनों का साथ साथ, मतलब यहाँ पर जो भी उन लोग व्यय करेंगे तो वो सारी चीज़ें साथ में इन लोग करेंगे, ठीक है। आठ में क्या था, अब दोनों में सबसे टॉप पर कौन है, तो सरकार, तो सरकार के कर्तव्य थे आठ में। नौ में क्या था, अब सरकार के नीचे कौन है, तो वो प्राधिकारी, ठीक है, स्थानीय प्राधिकारी के अधिकार है ना, कर्तव्य, तो ये सब इसमें रहेगा नाइन में। टेन में क्या था, टेन और इलेवन साथ में पढ़े थे। टेन में हम लोग पढ़े थे कि द, बस सरकार की ही जिम्मेदारी नहीं है, माता पिता की भी है, तो यहाँ पर पेरेंट्स की बात की गई, ठीक है, पेरेंट्स और गार्जियन की, ठीक। इलेवन में क्या था, आंगनवाड़ी विद्यालय पूर्व शिक्षा देना। ग्यारह याद होगा, वो ट्रिक आप लोग को याद होगी तो देख लीजिएगा। तो यहाँ आंगनवाड़ी का था। ये हो गया पिछली वीडियो का। अब इस वीडियो का देख लेते हैं। ट्वेल्व, ट्वेल्व में क्या था, ट्वेल्व देखो बारह, बारह बाहर आई, पच्चीस परसेंट आरक्षण की बात की गई है, रिजर्वेशन की, ठीक। थर्टीन, तेरह, तेरह में था, तेरह जुर्माना लगेगा, तो जुर्माना में दो जगह जुर्माना था। प्रवेश शुल्क अगर ले रहे हैं तो दस गुना उसका लगेगा, अगर आप प्रवेश परीक्षा ले रहे हैं तो पच्चीस हज़ार तक आपको पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक, ये था। अब आप पंद्रह चौदह देख लेते हैं।
वन फोर वन मतलब था एक चार, ठीक, एक बालक हुआ है, उसका जन्म हुआ है, ठीक है, चारों ओर खबर हो गई, उससे हमने याद किए थे। तो जन्म प्रमाण पत्र अगर नहीं मिलता तो भी आप बच्चों को प्रवेश परीक्षा परे, प्रवेश पर एडमिशन से रोक नहीं सकते। पंद्रह भी इसी से रिलेटेड था। पंद्रह में क्या था, बच्चों को रोक नहीं सकते, लेकिन दिनांक अगर दिया गया है, ठीक है, दिन दिया गया है उसके बेसिस पे, ठीक, दिन अगर ओवर हो गया है और तभी भी अगर एडमिशन आए तो आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। सिक्सटीन, सिक्सटीन से हम लोग क्या याद किए थे, सोलह, ठीक, सिक्सटीन से हम लोग ने याद किया था एट प्लस एट, ठीक, एट प्लस एट मतलब क्लास एट तक किसी को फेल नहीं कर सकते। सेवनटीन, सेवनटीन को खतरा, सत्रह, सत्रह मतलब खतरा, तो बालकों को किससे खतरा है, टीचर से है। टीचर क्या करते हैं, उनको मानसिक उत्पीड़न करते हैं, मतलब मेंटल हैरासमेंट करते हैं और फिजिकल पनिशमेंट देते हैं। देखिए पूरा रिवाइज हो गया, बहुत ईजिली रिवाइज हो गया। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एटीन एंड नाइनटीन। अब देखिए एटीन नाइनटीन को याद करने का एक तरीका है, दोनों को साथ में याद करेंगे। अट्ठारह उन्नीस, जितना हमने आज रिवाइज़ करवा दिया आपको, वो आप खुद से भी एक बार रिवाइज़ करिएगा, बहुत ईजिली आप इसको कैच कर लेंगे। अट्ठारह उन्नीस, ठीक है, अट्ठारह और उन्नीस को कैसे याद करते हैं, देखो अट्ठारह से आपको क्या याद आता है, अट्ठारह से सिंपल चीज़ यही याद आती है कि सरकार ये बोलती है कि हम लोग वोट देने जा सकते हैं, ठीक है, तो सरकार की यह मान्यता है, वर्ड मान्यता को हम लोग को पकड़ना है। तो सरकार की यह मान्यता है, क्या मान्यता है कि अब आप अट्ठारह वर्ष के हो गए तो आप वोटिंग देने जा सकते हो, यह सरकार की मान्यता है। लेकिन अब हम लोग क्या देखेंगे, अब स्कूल की मान्यता क्या है कि हम लोग के पास मान्यता प्रमाण पत्र होगा तभी हम लोग स्कूल खोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास मान्यता प्रमाण पत्र स्कूल रिकॉग्निशन सर्टिफिकेट होगा तभी आप स्कूल खोल सकते हो, लेकिन अगर नहीं है फिर भी आप स्कूल खोल रहे हो तो आपसे एक लाख रुपए का जुर्माना चार्ज किया जाएगा। क्लियर है, मान्यता को हम लोग को पकड़ना है इसमें। तो अट्ठारह से आप लोग को क्या याद था, आप अट्ठारह वर्ष के हो गए, अब तुम भी वोट देने जा सकते हो, बोलते हैं पेरेंट्स। तो अट्ठारह वर्ष से हम लोग याद रखेंगे कि सरकार की यह मान्यता है कि अट्ठारह वर्ष तक हम लोग वोट देने जा सकते हैं। वैसे ही स्कूल की क्या मान्यता है, तो स्कूल की यह मान्यता है कि वह स्कूल जिसका मान्यता प्रमाण पत्र है वही स्कूल खोल सकता है, उसके बगैर भी अगर आप स्कूल खोल रहे हो तो आपका जुर्माना लगेगा एक लाख रुपए तक का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं उन्नीस, उन्नीस भी मान्यता प्रमाण पत्र से ही रिलेटेड है, मतलब इसी से ही कनेक्टेड है, ठीक है, थोड़ा सा अलग है लेकिन कनेक्ट कर सकते हैं। विद्यालय के कुछ मान और उनके मानक हैं, मतलब उसके कुछ जानकारी या उसकी डिटेल्स दी गई हैं विद्यालय की स्पेसिफिक। तो देखिए सेकंड पॉइंट तो सेम है, इसीलिए हमने इसको मान्यता प्रमाण पत्र से ही कनेक्ट कर दिया है, ठीक है।
देखिए पहला दिया है कि कोई भी विद्यालय बना रहा है, जब वो बनना है तो स्टार्टिंग से तीन साल के अंदर अंदर वो पूरा पूरा विद्यालय बन करके खड़ा हो जाना चाहिए। ये नहीं कि उसका बनने में ही बहुत टाइम लग रहा है, जिस साल से वो बनना स्टार्ट हुआ है तीन साल के अंदर अंदर वो बन के रेडी हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट आपका पॉइंट क्या दिया है, कोई भी नया स्कूल हो या पुराना स्कूल हो, सेम पॉइंट है, अगर वो मान्यता प्रमाण पत्र के बगैर चल रहा है तो एक लाख रुपए तक का उसका जुर्माना लगेगा, ठीक। अब इसमें और इसमें क्या डिफरेंस आपको लगेगा, ये स्कूल के बारे में बताया, उसके मान और मानक क्या है, तो पहला पॉइंट वो था। दूसरा पॉइंट ये कहा गया है कि यहाँ पर नए और पुराने दोनों की बात की गई, ठीक, नए और पुराने स्कूल, लेकिन यहाँ पर ओपन करने से, स्कूल खोलने से पहले की बात की गई थी, ठीक है, वो खोलने से पहले उसके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं है तो एक लाख रुपए लगेगा। अब इसमें लिखा है कि चाहे वो पुराना हो चाहे नया स्कूल हो, और उस, उस टाइम भी अगर उसके पास वो स्कूल का सर्टिफिकेट नहीं है तो उस पर जुर्माना लगेगा, कितना, वन लाख रुपीज़। क्लियर है एटीन नाइनटीन। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी में हम लोग क्या देखेंगे, बीस, बीस, देखो बीस से याद आएगा, बीस मतलब बीच, तो बीच मतलब कोई भी एक्ट में अगर आपको बीच में कुछ ऐड ऑन करना है या कोई चीज़ और उसमें लिखनी है तो बीच में कुछ भी एक्ट के अगर आप डालना है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अमेंड करना है, ठीक है, या सुधार करना है, ठीक। तो सुधार को हम लोग बोलते हैं संशोधन करना है या अमेंडमेंट करना है। तो बीस में क्या दिया है कि बीच में कोई भी सुधार करना होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही ये राइट है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास क्या राइट है कि वो अमेंड कर सकता है, अमेंडमेंट कर सकता है कोई भी शेड्यूल में या कोई भी अनुसूची में संशोधन कर सकता है, ठीक है। बहुत ईजी है, तो बीस से बीच आप इजीली कनेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में क्या दिया है आपका, section twenty one is related to the, देखो टू वन टू वन में है, जब कोई कार्य दो लोग मिलकर एक साथ कार्य करते हैं तो उसी को तो प्रबंधन कहते हैं। देखिए मैनेजमेंट जब आप पढ़ते हैं तो मैनेजमेंट होता क्या है, जब कोई दो लोग आपस में मिल कर के अच्छा काम कर रहे हैं तो उनके बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छी है, उनके बीच में प्रबंधन अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छा है, तभी उन लोगों के बीच में मतभेद नहीं हो रहे। तो दो लोग जब कोई एक कार्य करते हैं तो दो लोग से दो हो जाएगा, एक कार्य करते हैं इक्कीस, तो याद रखना है इक्कीस में दो लोग कभी एक कार्य करते हैं तो मतभेद बहुत होते हैं, तो उस मतभेद को हटाने के लिए मैनेजमेंट की बात आएगी। तो अगर दोनों लोग कार्य बहुत अच्छा कर रहे हैं तो वहाँ पर मैनेजमेंट की बात आएगी, ठीक। तो उसी में ही उसी को हम लोग प्रबंधन कहते हैं। तो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब आपने इसको लिंक कर लिया, अब डिटेल पढ़ लेते हैं।
देखिए इसमें क्या दिया है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी। इस कमेटी को जो स्कूल की मैनेजमेंट के लिए बनाई गई है, इस कमेटी में कौन-कौन पार्टिसिपेंट रहेंगे, कौन-कौन मेंबर्स रहेंगे, तो थ्री मेंबर्स रहेंगे। फर्स्ट स्कूल मैनेजमेंट के लिए, तो पहली चीज़ स्कूल का कौन रहेगा, तो स्कूल के टीचर्स रहेंगे, तो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ टीचर्स, ठीक है, शिक्षकों के निर्वाचित प्रतिनिधि वो हो गए। दूसरी चीज़ पेरेंट्स रहेंगे, क्योंकि बालक, देखो बालक तो नहीं रह सकते, तो बालक के प्रतिनिधि कौन है, बालक के प्रतिनिधि पेरेंट्स हैं या उसके संरक्षक होंगे जो भी गार्जियन रहेंगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें तो आपको समझ में आ गई। अब ये दोनों होने के अलावा उस एरिया में जहाँ आप रह रहे हो स्थानीय प्राधिकारी कोई होंगे या लोकल अथॉरिटीज़ कुछ होंगी, तो ये तीनों को मिला करके स्कूल मैनेजमेंट की कमेटी बनती है। तो ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ भी सकता है। School management committee consist of three members, मतलब थ्री टाइप के members. First is school local authorities, second is elective representatives of the teachers, and the third is parents और the guardian of children admitted in the school. ये क्लियर है। नेक्स्ट इसके बाद देखिए कि ये भी ये क्वेश्चन आपका हमने जब एमसीक्यूज कराया है तो ये क्वेश्चन आया है कि sixteen member in the committee, उस कमेटी जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी बनाई जा रही है, ये स्कूल के इस कमेटी में टोटल सिक्सटीन मेंबर्स होते हैं और वो सिक्सटीन मेंबर्स में कितना परसेंट, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट, सिक्सटीन मेंबर्स का सेवेंटी फाइव परसेंट पेरेंट्स होंगे। तो आप लोग काउंट करके देखिएगा, तो वो सेवेंटी फाइव परसेंट पेरेंट्स के लिए रिजर्व रहेगी, कम से कम सेवेंटी फाइव परसेंट पेरेंट्स रहने ही हैं। अच्छा, ये पेरेंट्स कौन हैं? जिनका एडमिशन हो गया है ना, कोई भी नहीं, जो भी बच्चों के पेरेंट्स हैं, मतलब जितने भी बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं इस स्कूल में, उनके जो पेरेंट्स या गार्जियन रहेंगे वही सेवेंटी फाइव परसेंट को लिया जाएगा, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव परसेंट वो सारे पेरेंट्स रहेंगे और fifty percent is reserve for the female members, मतलब उन पेरेंट्स में से भी अगर फीमेल हैं, टीचर्स में से कुछ फीमेल हैं, स्कूल लोकल अथॉरिटीज़ में से भी कुछ फीमेल, मतलब ये स्पेसिफिक नहीं है कि वो फीमेल किस कैटेगरी के रहेंगे, लेकिन फीमेल फिफ्टी परसेंट रहनी चाहिए, फिफ्टी फीमेल कम से कम, ज़्यादा हो सकती है लेकिन उससे कम नहीं, ठीक है। तो ये क्लियर है, ये पॉइंट ज़रूर याद रखिएगा, ये डिटेलिंग जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत रेयरली कोई वीडियो में बताए हैं, इसलिए इसको इन डेप्थ पढ़ना है, ट्रिक के साथ हम लोग को उसको डिटेल भी पढ़ना है ना।
आगे देखते हैं, आगे दिया है twenty three, twenty two, twenty three and twenty four, इन सबको हम लोग एक साथ कनेक्ट करेंगे। ठीक, कैसे कनेक्ट करेंगे, देखो टू टू दो दो है ना, तो दो दो शिक्षक अगर एक कक्षा में रहते हैं तो क्या होगा, विकास होगी। अभी तक एक ही कक्षा में एक शिक्षक रहता था तो विकास तो होती थी, लेकिन अब दो दो शिक्षक रहेंगे तो ज़्यादा विकास होगी। अब याद रखना हम लोग को, जब जब टू टू की बात की जाएगी, दो दो, दो दो से कंटिन्यू लास्ट तक आपकी शिक्षक की बात की गई है, टीचर की बात की गई है। अभी जितना भी लास्ट तक मतलब ट्वेंटी एट तक आपका, मतलब पाँच से छः, पाँच छः मान लीजिए, छः तक आपको टीचर की ही बात है, मतलब twenty two, twenty three, twenty four से ट्वेंटी एट तक, तो इसको क्लियर करना है। तो दो दो मतलब दो दो शिक्षक, अगर ये हमने ट्रिक बनाई है ना, ये कोई पॉइंट नहीं है, तो कभी एक कक्षा में अगर दो शिक्षक रहेंगे तो दो दो शिक्षक रहेंगे तो विकास ज़्यादा होगा। ठीक है, तो जब विकास ज़्यादा होगा तो अब विकास शब्द को हम लोगों को लेना है। अब विकास में क्या लिखा है, विद्यालय विकास योजना, मतलब स्कूल डेवलपमेंट प्लान्स बनाए जाएंगे। ठीक है, स्कूल को डेवलप करने से रिगार्डिंग प्लान्स बनाई जाएंगी, ऐसी योजनाएं बनाई जाएंगी जो जिससे स्कूल का विकास हो सके। ठीक है, तो शिक्षक से हमने कनेक्ट किया है, लेकिन ये है किसका, विकास से रिलेटेड है। तो ये हमने शिक्षक को काउंट किया है क्योंकि वो दो दो से कनेक्ट करने के लिए, लेकिन विकास आपको रखना है। ठीक है, तो विकास, विद्यालय विकास योजना बनाई जाती है, तो स्कूल डेवलपमेंट प्लान बनाया जाता है। कौन बनाता है, जिससे पहले हम लोग पढ़े इक्कीस में कौन था, school management committee. School management committee will prepare the school development plans. School management committee he school development plans या विद्यालय विकास योजना ही बनाती है। ठीक है, तो ये ट्वेंटी टू में डिस्कस कर दिया गया। अब ट्वेंटी थ्री अभी हमने बताया था कि इसके बाद के जितने भी पॉइंट्स हैं वो सब शिक्षक से रिलेटेड हैं, थोड़ा-थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है लेकिन सब ऑलमोस्ट शिक्षक से रिलेटेड है। तो ट्वेंटी थ्री हम लोग ये सब नहीं याद करना है, बस याद रखना है शिक्षक शिक्षक से रिलेटेड है, क्योंकि ज़्यादा ट्रिक ट्रिक नहीं याद करनी है। ठीक है, तो शिक्षक से रिलेटेड क्या करना है, अब देखिए ट्वेंटी थ्री में लिखा है शिक्षक की योग्यताएं और इसमें लिखा है शिक्षक के कर्तव्य। अब देखो कोई भी शिक्षक रहेगा उसको ज्वाइनिंग लेने से पहले उसकी योग्यताएं देखी जाएंगी। तो फर्स्ट आपका क्या होता है, योग्यता। जब आपको ज्वाइनिंग दे दी जाती तब आपके कुछ ड्यूटीज़ रहती हैं कि आपको टाइमली आना है स्कूल, ड्रेस कोड में आना है, ठीक है, आईडी कार्ड लगा के आना है, ये सारी जो चीज़ें रहती हैं वो कर्तव्य में आ जाता है। तो ये सेकंड प्रायोरिटी। फर्स्ट क्या रहेगा, योग्यता। इसलिए जब भी हम लोग विकास करने के बाद मतलब ट्वेंटी टू के बाद ट्वेंटी थर्ड क्या होगा, शिक्षकों की योग्यता, और उसके बाद शिक्षकों के कर्तव्य दिए होंगे, ठीक है, ये क्लियर है। अब डिटेल देख लेते हैं। शिक्षकों की योग्यता में कुछ पॉइंट दिया है कि यहाँ पर शिक्षक जो है वो सी टेट, टेट ये सब क्लियर होने चाहिए। और अगर कभी ऐसा ये क्वेश्चन आ सकता है कि जब कभी भी उनके पास निम्न जो, जो मिनिमम जो क्वालिफिकेशन कही गई है, अगर वो क्वालिफिकेशन नहीं है तब क्या करेगा, तब उसके पास उतना टाइम दिया जाता है, पाँच साल का वक्त दिया जाएगा। आप उतने साल में आप अपना सारे जो भी आपके पास टेट या सी टेट या जो भी रिक्वायरमेंट्स रहती हैं वो सारी रिक्वायरमेंट आप पाँच साल के अंदर अंदर कर लीजिए। तो ये आपको समझ में आ गया twenty two, twenty three and twenty four. Almost twenty two से हम लोगों ने विकास से रिलेटेड किया है और ट्वेंटी टू के बाद जितने भी पॉइंट्स हैं ऑलमोस्ट शिक्षक, शिक्षक से रिलेटेड हैं। सॉरी, नेक्स्ट twenty five, twenty six, twenty seven and twenty eight, यहाँ ये पूरा स्लाइड एंड हो जाएगी, यहाँ ही आप लोग को ओवर करना है, ठीक। अब हमने बताया सारे पॉइंट शिक्षक से रिलेटेड, देखो शिक्षक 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 और यहाँ भी टीचिंग, ठीक। अब देखो कंटिन्यू करते हैं। ट्वेंटी फाइव कितने शिक्षक, देखो वहाँ पर था कि हम लोगों ने पढ़ लिया शिक्षक शिक्षक, पहला योग्यता, दूसरा था कर्तव्य। अब पच्चीस में ये कहा गया है कि यहाँ पर हम रेशियो निकालेंगे, कितने शिक्षक पर कितने छात्र रहते हैं, कितने शिक्षक पर कितने छात्र रहेंगे। तो पच्चीस, देखिए पच्चीस से आप लोग को ये लग रहा है कि हंड्रेड का कितना भाग है, ये फोर्थ भाग है ट्वेंटी फाइव, तो एक रेशियो टाइप का थोड़ा फील हो रहा है, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ये रेशियो जैसे। तो यहाँ पर रेशियो निकालता है। अभी हमने शिक्षक तो बता दिया था आपको, तो शिक्षक का किसके साथ अनुपात निकालेंगे, छात्र के साथ निकालेंगे। तो शिक्षक और छात्र का अनुपात, शिक्षक व छात्र का अनुपात, टीचर स्टूडेंट रेशियो इसमें डिस्कस किया गया है ट्वेंटी फाइव में, ठीक है। हंड्रेड ट्वेंटी फाइव बोलते हैं तो वही अनुपात, ठीक है, अनुपात उसको कनेक्ट कर लीजिए, या अगर आप कोई और ट्रिक बना सकते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पर बता दीजिएगा, ठीक है। अब इसमें रेशियो क्या है, देखिए प्राइमरी क्लासेस के लिए जो टीचर और स्टूडेंट रेशियो है, एक टीचर तीस बच्चों पर रहेगा और अपर प्राइमरी में, अपर क्लास लिख दिया, अपर प्राइमरी में वन टू थर्टी फाइव, मतलब एक, एक शिक्षक पच्चीस बच-, पैंतीस बच्चों पर रहेगा, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो section twenty five related to the teacher student ratio, ठीक। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स में हमने बताया था ये भी शिक्षक से, देखो यहाँ पर शिक्षक कितने शिक्षक कितने छात्र पर रहेंगे, लेकिन छब्बीस में हम लोग कितने शिक्षक होंगे। अब हम लोग इसी पॉइंट को ले ली, कितने शिक्षक रहेंगे। अब कैसे शिक्षक रहेंगे ये हम लोग को कैसे पता चलेगा, तो देखो जितनी भी वेकेंट प्लेस है उस वेकेंट प्लेस पर दस परसेंट से ज़्यादा हम शिक्षकों को ले ही नहीं सकते। तो वही लिखा कुल शिक्षकों का दस परसेंट से ज़्यादा, सॉरी गलत बोल दिए, दस परसेंट से ज़्यादा रिक्त पद नहीं रह सकते। मतलब सपोज़ आपके हंड्रेड वेकेंट सीट है तो हंड्रेड वेकेंट सीट में से आपको उसको कोशिश करना है पूरा का पूरा फिल करने की, लेकिन इसका दस परसेंट मतलब टेन, तो आपको पूरी की पूरी ट्राई करनी, नाइन्टी सीट्स तो पूरी फिल हो ही जाए, टेन अगर सीट्स खाली भी रहती तो भी चल जाएगा, लेकिन जितनी भी सीट्स रिक्त हैं उस रिक्त की दस परसेंट से, है ना, वही लिखा कुछ शिक्षक, कुल शिक्षकों का दस परसेंट, जितने भी टोटल शिक्षक होंगे मतलब हंड्रेड शिक्षक हैं उसका, उससे रिक्त पद जो है दस परसेंट से ज़्यादा रिक्त पद नहीं रहना चाहिए। अगर वहाँ हंड्रेड शिक्षक हैं तो हंड्रेड शिक्षक का दस परसेंट मतलब दस से ज़्यादा रिक्त पद नहीं रहना चाहिए, उससे कम हो सकते हैं, मतलब आपके नौ बच सकते हैं, आठ बच सकते हैं, लेकिन उससे ऊपर के जितने भी हैं आपको उतना फिल करना ही है, ठीक है। तो कितने शिक्षक होंगे तो दस परसेंट याद रखना, दस परसेंट रिक्त, रिक्त पद नहीं रह सकते, ठीक है। ये टेन परसेंट वाला आपको मतलब यहाँ शिक्षक की गिनती बता दी गई है, ठीक। ये क्लियर हो गया, ट्वेंटी सिक्स हो गया। अब ट्वेंटी सेवन में भी शिक्षक की बात की गई है। अब यहाँ देखिए कनेक्ट कर सकते हैं आप, ट्वेंटी टू में क्या था, ट्वेंटी टू में था आपका, है ना, दो दो शिक्षक तो विकास होगा, विकास योजना बनाई जाएगी, ठीक है। ट्वेंटी थ्री में शिक्षक और ट्वेंटी फोर में शिक्षक, ट्वेंटी थ्री में योग्यता, ट्वेंटी फोर में आपका था कर्तव्य, ट्वेंटी फाइव में भी शिक्षक था, लेकिन शिक्षक देखो पच्चीस था, सौ और पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर अनुपात बताया गया कितने शिक्षक कितने बालक, ठीक। तो उसके बाद छब्बीस में आएगा, अब कितने शिक्षक, कितने शिक्षक रहेंगे तो दस परसेंट वाला था, ठीक। सत्ताईस में क्या था, अब देखो कितने शिक्षक, मतलब अब ज़्यादा अगर शिक्षक रहेंगे तो उतने ही लोगों को जनगणना के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। तो अब जनगणना से हम लोग कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर ये कहा गया है कोई भी शिक्षक रहेगा उसको वो टीचिंग, मतलब टीचिंग कार्य कर रहा है, टीचिंग वर्क कर रहा है, लेकिन अगर गैर शैक्षणिक कार्य की बात की जाएगी तो वो सिर्फ और सिर्फ तीन जगह काम कर सकता है। पहला, उसका चुनाव में ड्यूटी लगाई जाएगी, जनगणना में उसकी ड्यूटी लगाएगी, लगाई जाएगी, और, और जो भी आपात का है ना, आप आपात राहत, राहत वाले जितने भी कार्य रहते हैं ना, जो भी आपको आपात राहत जो भी कार्य रहेंगे उसमें, और चुनाव और जनगणना, ये तीन ही ऐसे कार्य रहते हैं जिसमें शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्य में लगाया जाएगा। इसके अलावा कभी भी उनको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा या टीचिंग से उनको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा, ठीक है।
तो सत्ताईस हम लोग याद कर सकते हैं कि कनेक्शन ऊपर से कनेक्शन करेंगे, ठीक है, इससे इसका कोई कनेक्शन नहीं, ठीक। ट्वेंटी फाइव के बाद है ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पर कितने शिक्षक होंगे। ट्वेंटी सेवन में है उनकी जनगणना से रिलेटेड बता दिया गया है, ठीक है। या जनगणना से आप ये भी याद कर, हाँ ठीक है, जनगणना का आपका क्या कनेक्ट हो गया, ज़्यादा शिक्षक रहेंगे तो जनगणना के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। ये सत्ताईस हो गया। अट्ठाईस से हम लोग इसको कनेक्ट करते हैं, ठीक। देखिए अट्ठाईस में क्या टोटल चौबीस घंटे होते हैं, होते हैं चौबीस घंटे में चार घंटे एक्स्ट्रा हो गए, तो एक्स्ट्रा, ठीक। ट्यूशन मतलब क्या होता है, एक्स्ट्रा टीचिंग। अट्ठाईस से हम लोग चौबीस को याद रखेंगे, चौबीस घंटे में चार घंटे एक्स्ट्रा अगर हम ट्यूशन जा रहे हैं तो वो भी एक्स्ट्रा टीचिंग हुई। तो एक्स्ट्रा टीचिंग से हम लोग को याद रखना है, एक्स्ट्रा टीचिंग मतलब ट्यूशन, ठीक। अब ट्यूशन तो सरकारी शिक्षकों को निजी ट्यूशन पर रोक लगाई गई कि वो निजी ट्यूशन नहीं ले सकते, ठीक है। अब आप लोग को क्लियर हो गया। बस यहाँ से ट्वेंटी टू के बाद से आपको सबको आपस में लिंक करना है, जैसे हमने बीच बीच में दे दिया है, जैसे ट्वेंटी फाइव को इससे लिंक किया है, ट्वेंटी टू को इससे लिंक किया है, बाकी ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन को आपको सीक्वेंस से ही याद करना है, ठीक है। तो पूरा आपका ट्वेल्व से लेकर के ट्वेंटी एट तक कंप्लीट हो गया है। अब बस टेन और बचे हैं, वो और इजी है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर लेंगे। तो यहाँ तक जितना भी पोर्शन हुआ है उसको आप रिवीजन ज़रूर करिएगा, और एम सी क्यूज़ जैसे ही ये सारे पोर्शन कंप्लीट होगा उसके बाद हम एम सी क्यू सीरीज़ इसी से ही रिलेटेड सेक्शन या धारा से रिलेटेड ही सारी सीरीज़ कंटिन्यू कर देंगे। So thank you so much for joining, bye bye.